जय हिंद साथियों, welcome to my official YouTube channel study material A to Z. BSF यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के द्वारा लगातार आपको नई नई वैकेंसियों के नोटिफिकेशन यहाँ पे दे रही है। और दोस्तों अभी हाल फिलहाल में ही एक वैकेंसी निकली थी जिसमें आपके टोटल दो सौ इक्यासी पदों पे और इसका आज जो है आवेदन स्टार्ट हुए हैं और इसका मैंने आपको अपडेट भी किया है। तो इसी के साथ दोस्तों एक और नोटिफिकेशन दोस्तों जारी कर दिया है और बड़ी बात है कि आपकी लगातार वैकेंसी इस प्रकार से आती रहती है तो जो कॉन्फिडेंस होता है वो आपका लेवल अप होता है। तो दोस्तों एक नई वैकेंसी आपकी आ चुकी है और इसके जो आवेदन हैं दोस्तों ऑनलाइन रहेंगे। और आपको बता दें कि बीएसएफ के जितने भी आपके यहाँ पे आवेदन हैं वो ऑनलाइन रहेंगे। तो यहाँ पे ऑनलाइन रहते हैं तो इस काम से मैं आपको ऑनलाइन ही जो भी है आपकी पूरी डिटेल डिस्कस करने वाले हैं। और दोस्तों कोई भी अपडेट होती है सबसे पहले आपको चैनल पे अपडेट की जाती है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रखिएगा। एक तो जब भी लेटेस्ट अपडेट होती है आपको सबसे पहले मिलती रहती है। और दोस्तों आपने अगर अप्लाई नहीं किया है तो आप यहाँ से डायरेक्टली, मैंने यहाँ पे लिंक भी दिया है कि आप डायरेक्टली जो है अप्लाई कर सकते हैं और नोटिफिकेशन यहाँ से आप चेक कर सकते हैं और सिंपली क्लिक करके आप डाउट ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। और दोस्तों आप व्हाट्सएप पे बार-बार मैसेज करते रहते हो कि सर व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना है, तो आपको ऑफिशियली वेबसाइट है हमारी study material A to Z dot in और यहाँ पे आप सिंपली जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे व्हाट्सएप ग्रुप मिल जाता है। तो यहाँ से व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं और यहाँ से यहाँ से लेटेस्ट भर्ती आपकी मीन जो रिजल्ट वगैरह एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हम सारी चीज़ें यहाँ पे देते रहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे होंगे नोटिफिकेशन आपका director general border security force new Delhi और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे advertisement for recruitment S M T workshop in B S F 2021 और यहाँ पे लिखा है application are invite through online, यहाँ पे जो है mode male and female Indian citizen for appointment of the following. और यहाँ पे आपको ग्रुप बी और सी में एस एम टी वर्कशॉप के लिए यहाँ पे रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और दोस्तों यहाँ पे आप सिंपली नीचे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको जो है ग्रुप बी और ग्रुप सी के पद दिख जाते हैं। और इसमें यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे व्हीकल मैकेनिक, ऑटो इलेक्ट्रिकल, ये एस आई यानी आपका सब इंस्पेक्टर। और यहाँ पे इस प्रकार से मिलाकर टोटल जो है दोस्तों आपकी 22 वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और सैलरी आपकी जो ग्रुप बी के पदों में है तो दोस्तों आपकी कम से कम चालीस हज़ार से सैलरी स्टार्ट होती है और आपकी एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक जो है आपकी सैलरी रहती है।
उसके बाद यहाँ पे नीचे अगर हम बात करते हैं दोस्तों तो आपका यहाँ पे नीचे दिया गया है आपकी ग्रुप सी की भी पोस्ट यहाँ पे इनवाइट की गई है। और ग्रुप सी के जो पोस्ट यहाँ पे इनवाइट की गई हैं और उसमें भी आपको यहाँ पे अगर बात करते हैं तो टोटल और इसमें आपके constable male female male male female, ये कारपेंटर और आपके ऑटो इलेक्ट, यानी ये सारी चीज़ें आपकी यहाँ पे इनवाइट की गई हैं। और यहाँ पे आप जो है देख पा रहे होंगे तो टोटल इस प्रकार की से जो वेल्डर की भी वैकेंसी है, कांस्टेबल मेल पेंटर की वैकेंसी है, टर्नर की वैकेंसी है, और टोटल इस प्रकार से मिलाकर आपकी दोस्तों अट्ठासी वैकेंसी यहाँ पे इनवाइट की गई हैं। अगर हम सैलरी की जब बात करते हैं तो सैलरी आपका यहाँ पे जो है दोस्तों इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर आपका सैलरी जो है पूरी सारी चीज़ें जुड़ती हैं तो सत्तर हज़ार के अराउंड आपकी सैलरी रहेगी ग्रुप सी पदों वाले कैंडिडेट के लिए। और इसके जो वैकेंसी थोड़ी बहुत घटाई या बढ़ाई जा सकती है और सिंपली यहाँ पे दिया गया है vacancy are subject to change, decrease या इंक्रीज की जा सकती है। लास्ट तीन दिन तक जो है चलने वाला है और आवेदन आपके यहाँ पे ऑनलाइन होंगे। और ओनली पब्लिश बीएसएफ की जो ऑफिशियली वेबसाइट है उसी पे यहाँ पे ये पब्लिश किया जाएगा, जो भी आपका यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म भरा जाएगा। तो ये भी बार बार कमेंट आएंगे कि सर मुझे एप्लीकेशन फॉर्म सेंड कर दीजिएगा। तो आपको बता दें कि दोस्तों इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है और इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म आपको मैं यहाँ पे सेंड इसलिए नहीं कर पाता हूँ क्योंकि इसका आवेदन ऑनलाइन रहेंगे और जब ऑनलाइन होते हैं तब आपको हम लिंक दे देते हैं कि डायरेक्टली चलो आप यहाँ से जो है भर सकते हो डायरेक्टली। तो उस प्रकार से मैंने यहाँ पे आपको लिंक जो है दे सकता हूँ, तो वो लिंक आपको तो मिल जाएगा। और सिंपली यहाँ पे नीचे दोस्तों यही आपका अभी शॉर्ट नोटिस जो है आपका यहाँ पे जारी किया गया है बीएसएफ के द्वारा। अगर हम बात करते हैं दोस्तों तो ग्रुप बी के लिए जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है तीन साल का डिप्लोमा मांगा गया है ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग मैकेनिकल के लिए, तो वो आपसे यहाँ पे इंजीनियरिंग मांगी गई है। और ग्रुप सी के अंदर आपको दसवीं पास विद आईटीआई यहाँ से जो है आपकी मांगी गई है, यानी आपकी आईटीआई भी होनी चाहिए और दसवीं पास होनी चाहिए। काफ़ी कैंडिडेट बोलेंगे कि सर अगर मैं दसवीं पास हूँ तो क्या मैं फॉर्म भर सकता हूँ क्या? तो दोस्तों आप बिल्कुल नहीं भर सकते, आपको दसवीं पास के साथ विद आईटीआई होना भी ज़रूरी है, यानी आईटीआई और दसवीं पास आप हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों यही है, उसके बाद में एज के रिगार्डिंग कुछ डिटेल दी नहीं गई है, लेकिन 18 से 25 और 18 से 27 के अराउंड आपकी एज रहती है और एज रिलैक्सेशन भी आपको यहाँ पे दिया जाता है। तो ये यहाँ पे भर्ती थी दोस्तों, जबकि डिटेल नोटिफिकेशन अभी नहीं आया है, बट शॉर्ट नोटिस हमारे पास आ चुका है।
तो उम्मीद करते हैं कि आपको सभी जो एसएमटी की जो WORKSHOP की जो RECRUITMENT निकली है उसके बारे में क्लियरली आपको जो है सारी चीज़ें हो गई हैं। तो दोस्तों मिलते हैं इसी प्रकार एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, और वीडियो आपको हमेशा ही विद नोटिफिकेशन के साथ हम देते हैं। जय हिंद, जय भारत।